खबरों की शुरुआत मैं आपके साथ करता हूँ। मेरी हर रोज़ कोशिश होगी कि मैं सुबह सुबह तमाम अखबारों के पहले पन्ने की जो खबरें हैं वो मैं आपको बताऊँ। तो शुरू करते हैं आज का ये सफ़र। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि अब अब आपके स्क्रीन पर एक अखबार, प्रतिष्ठित अखबार नवभारत टाइम्स का पहला पन्ना आ गया होगा। आप देख सकते हैं अखबार की जो पहली खबर है, सबसे बड़ी जो टॉप की खबर है नवभारत टाइम्स ने बनाई है, तीन मई तक लॉकडाउन। जैसा कि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि लॉकडाउन जो है वो तीन मई तक बढ़ा दिया गया है। अब चाबी आपके हाथ में है कि आप अपनी ज़िंदगी कैसे सुरक्षित रख सकते हैं। 20 अप्रैल तक तो काफ़ी कड़ाई होगी, उसके बाद जो हॉटस्पॉट नहीं होंगे, मतलब जहां स्थिति नियंत्रण में होगी वहां पर छूट मिल सकती है। और इसका जो गाइडलाइन है ये अब आ चुका है। गाइडलाइन आज इसका गाइडलाइन आज आएगा, माफ़ कीजिएगा, आज इसका गाइडलाइन आएगा। ये मैं आपको बता दूं कि ये यहाँ पे खबर दी गई है। आज के लिए सबसे महत्वपूर्ण खबर ये होगी कि गाइडलाइन क्या होता है। दूसरी तरफ एक बड़ी खबर ये है कि लॉकडाउन बढ़ते ही मुंबई में और मुंबई के स्टेशन पर जो है लोगों की भीड़ काफ़ी बढ़ गई। आप देख सकते हैं ये तस्वीर। लोगों ने कहा कि गांव जाने दो, पुलिस ने लेकिन उन्हें भगा दिया। अहम खबर है, अमित शाह ने, गृह मंत्री अमित शाह ने भरोसा दिया है कि जरूरी ज़रूरी चीज़ों की कहीं कोई कमी नहीं होगी। ये आप खबर देख, ये खबर आप तो अपडेट कोरोना के बारे में अपडेट ले ही रहे हैं। देश में कोरोना केस दस हज़ार के पार हो चुका है। छः दिन में मरीजों की संख्या ऑलमोस्ट दोगुनी हो चुकी है। एक अहम खबर डब्ल्यू एच ओ के हवाले से यहाँ बॉटम में मैं देख रहा हूँ, स्वाइन फ्लू से कोरोना दस गुना खतरनाक है, ये कहा गया है। और एक और I C M R, Indian Council of Medical Research के हवाले से खबर है कि भारतीय चमगादड़ों में भी कोरोना मौजूद है। ठीक है, तो ये आपने हमें को नवभारत टाइम्स के पहले पन्ने की बताई है। एक खबर अरविंद केजरीवाल के हवाले से है, नवभारत टाइम्स के पहले पन्ने पर है। मुख्यमंत्री जी बोल रहे हैं, कुछ लोग अब भी हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, यह देश से गद्दारी है। तो ये है पहले पन्ने की खबर। अब हम रुख करके और अगला अखबार जो है ये मैं लेता हूँ दैनिक भास्कर। दैनिक भास्कर में आप देख, दैनिक, दैनिक भास्कर ने जिन खबरों को प्रमुखता से छापा है, अमूमन हर अखबार पे यही खबर तो आज हो, होनी चाहिए कि लॉकडाउन तीन मई तक बढ़ा दिया गया है। दूसरा लॉकडाउन कुल मिलाकर 40 दिन का ये लॉकडाउन है। 20 दिनों की अग्नि परीक्षा और आपको देनी होगी, निगरानी होगी। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बयान इन्होंने छापा है। 20 अप्रैल तक अगर आपका इलाका हॉटस्पॉट में नहीं रहा तो ये जो है इसमें साफ तौर पर लिखा गया है। नवभारत टाइम्स ने भी प्रधानमंत्री के सप्तशती जी का सप्तशती मंत्र क्या है, भास्कर ने भी सप्तशती क्या है उसका यहाँ जिक्र किया, मैं पढ़ के आपको सुना देता हूँ। इसका ध्यान ज़रूर रखें, बुज़ुर्गों का ख्याल रखें जिन्हें पुरानी बीमारी है, अतिरिक्त देखभाल कर उन्हें संक्रमण से बचाएं। लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। घर में बना मास्क अनिवार्य रूप से लगाएं। घर में बना हुआ मास्क अनिवार्य रूप से लगाएं। ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, आपको कहीं बाहर पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो घर में मास्क भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये अहम जानकारी इसमें दी गई है। दूसरा है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए आयुष मंत्रालय ने जो निर्देश जारी किए हैं उसका पालन करें। गर्म पानी काढ़ा बनाकर पिएं। आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करें, दूसरों को भी करवाएं। गरीब परिवारों की देखरेख करें, उन्हें खाना दें। अपने व्यवसाय उद्योग में काम कर रहे लोगों के प्रति संवेदना रखें, किसी को नौकरी से नहीं निकालें। ये एक बहुत बड़ी बात प्रधानमंत्री जी ने देशवासियों के देशवासियों से कही है, खासकर वो लोग जो एम्प्लॉयर हैं, एम्प्लॉय नहीं हैं, एम्प्लॉयर हैं, जो दूसरों को रोज़गार देते हैं। उनसे गुजारिश की है कि आप गरीब परिवारों की देखरेख भी करें, उन्हें खाना भी पहुंचाएं, जो जो समृद्ध हैं और जो एम्प्लॉयर हैं उनके लिए कहा है कि आप नौकरी से नहीं निकालें। डॉक्टर, नर्स, सफाईकर्मी, पुलिसकर्मी जैसे कोरोना योद्धाओं का पूरा सम्मान। उन्होंने सप्तशती का मंत्र दिया है, इसका पालन उन्होंने कहा है कि हम लोग सबों को, सभी देशवासियों को करना है। प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में ये भी कहा, देश के नाम जो संबोधन था उसमें इन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि हमने सही समय पर सही रास्ता सुना चुना, माफ़ कीजिएगा, इसकी दुनिया भर में चर्चा होगी। आपको बता दें चर्चा हो रही है, डब्ल्यू एच ओ ने इसकी सराहना की है। हालांकि प्रधानमंत्री खुद से ये नहीं कहना चाहते हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि इसकी तारीफ हो रही है। भारत की विकास दर आईएमएफ की एक रिपोर्ट के हवाले से कहा गया कहा जा रहा है कि भारत की विकास दर एक दशमलव नौ प्रतिशत रहेगी, अगले साल तक सात दशमलव चार प्रतिशत हो सकती है। कुल मिलाकर आशंका पूरी दुनिया भर में मंदी का दौर है। मैं थोड़ा सा पहला पैराग्राफ पढ़ के पढ़ के सुना देता हूँ। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने आशंका जताई है कि कोरोना के चलते दुनिया की अर्थव्यवस्था में नब्बे साल पुरानी महामंदी के बाद की सबसे बड़ी गिरावट आ सकती है। साथ ही उम्मीद जताई है कि बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में सिर्फ भारत और चीन ही भयंकर। आईएमएफ के अनुसार 2020-21 में भारत की विकास दर सिर्फ एक दशमलव महीने का अनुमान है, अनुमान है। ऐसा हुआ तो यह भारत की उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद सबसे कम विकास दर होगी। ये बेहद चिंताजनक खबर है भारत के लिए। पूरी दुनिया के हर मुल्क जो है मंदी की आशंका कर रहे हैं और इसकी शुरुआत हो चुकी है। लोग परेशान हैं दुनिया भर में लोग, और छटनी की आशंका है, लोगों के रोज़गार जाने की आशंका है। तो ये आपने देखी खबर। अब हम बढ़ते हैं अगले अखबार की ओर। अखबार दैनिक जागरण की खबरें क्या हैं, यहाँ हम आंकड़ा देख लेते हैं। कुल केस दुनिया भर में जो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स हैं, मरीज़ हैं, उनकी संख्या दुनिया भर में उन्नीस लाख पचासी हज़ार एक सौ पैंतीस हो गई है। अमेरिका में छः लाख पाँच हज़ार तीन सौ चौवन, स्पेन में एक लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ इकतालीस, भारत में ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर। ये जो है ये भारत का आंकड़ा यहाँ पर दिया हुआ है। वृद्धि देख सकते हैं एक सौ उन्नीस प्रतिशत भारत में मामलों में बढ़ोतरी हुई है। दिल्ली में पंद्रह सौ इकसठ मामले हैं। मौत जो है वो कुल विश्व का एक लाख पच्चीस हज़ार, बहुत बड़ा आंकड़ा आंकड़ा है ये। अमेरिका में पच्चीस हज़ार की मौत हो चुकी है। चीन में तीन हज़ार का आंकड़ा है। इटली में सोलह सत्रह हज़ार का आंकड़ा है। स्पेन में अठारह हज़ार का आंकड़ा आप देख रहे हैं, ये आपके सामने ही है। और अमेरिका में सबसे आगे पच्चीस हज़ार का आंकड़ा छू चुका है, जो कि बहुत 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 चिंता की बात है। दुनिया में आप देखिए हर रोज़ कितनी मौत हो रही है और ये हर किसी के समझ से परे है। भारत में भी लगातार जो है बढ़ोतरी हो रही है। तीन सौ तिरासी लोगों की मौत हो चुकी है, एक हज़ार एक सौ अठहत्तर लोग स्वस्थ हो चुके हैं। ये कल रात तक का आंकड़ा आपके सामने है। ये वही खबर, तीन मई तक लॉकडाउन जो है वो आ, बढ़ा दिया गया है। अब ये है मिल सकती है सशर्त, ये मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। प्रधानमंत्री ने यह भरोसा जोड़ दिया है कि जिस क्षेत्रों में सकारात्मक बदलाव दिखेगा वहाँ नरमी होगी। उन्होंने कहा 20 अप्रैल तक ले हर राज्य को परखा जाएगा। जो अग्नि परीक्षा में सफल होंगे, जहाँ हॉटस्पॉट में नहीं होंगे, जहाँ हॉटस्पॉट बनने की आशंका नहीं होगी, वहाँ 20 अप्रैल से कुछ ज़रूरी गतिविधियों की इजाज़त दी जा सकती है। उन्होंने यह भी जोड़ा कि यह छूट शर्तों के साथ होगी, अगर लापरवाही हुई तो तत्काल छूट ख़त्म भी होगी। यह मानकर चलना चाहिए कि राहत का यह अर्थ नहीं है कि वहाँ कोई गतिविधि होगी, लेकिन उन्हें छूट मिल सकती है जो कम कर्मचारियों के साथ मूलतः ऑटोमेटेड मशीनों का उपयोग के साथ उत्पादन कर सकते हैं। आपने खबर देख ली है। प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि उनकी चिंता गरीबों और किसानों को लेकर है, उनकी देखभाल की जा रही है।
ये आ, बहुत लोग उम्मीद लगाए हुए बैठे थे, बहुत लोगों ने ट्रेनों के रिजर्वेशंस भी शुरू करा दी थी। उनके लिए खबर है कि यात्री ट्रेन और विमान सेवाएं भी तीन मई तक रद्द हो गई हैं। बहुत लोगों ने बीच में ट्रेन के रिजर्वेशन शुरू हुए थे तो बहुत लोगों ने जो है रिजर्वेशन कराने शुरू कर दिए थे, लेकिन अब यह खबर है कि वो हवाई यात्रा और ट्रेन यात्रा भी तीन मई तक बंद रहेगा। मुंबई ठाणे में लोगों की ज़िद, लॉकडाउन को ख़तरे में डाला। एक बार फिर दिल्ली जैसी स्थिति, जो लॉकडाउन टू है उसके अनाउंस होते ही मुंबई में घर जाने के लिए बिहार, यूपी, उड़ीसा के लोग जो है स्टेशन पर पहुंच गए। चमगादड़ों की दो भारतीय प्रजातियों में बैट कोरोना है। दिल्ली में इक्यावन नए मामले, दो लोगों की जान गई है। कोई भी करा सकेगा जानलेवा वायरस का टेस्ट। मास टेस्टिंग की तैयारी शुरू हो गई है। हर किसी को जांच कराने की ज़रूरत नहीं है। ये शुरुआत से ही देखा जा रहा है कि हर किसी को जांच कराने की ज़रूरत नहीं है। जिनके ट्रैवल हिस्ट्री में ऐसा दिख रहा है कि संभावना होती है और वो बाकी सिम्टम्स भी नज़र आते हैं, उसके बाद उसके बाद ही ये तय करने के बाद कि उनका सिम्टम्स, उनका ट्रैवल हिस्ट्री है और सिम्टम्स ऐसे हैं, फिर टेस्टिंग कराई जा रही है। तो ये हम खबरें देख रहे हैं। ये एक बहुत बढ़िया चीज़ आयुष मंत्रालय के हवाले से फिर से प्रधानमंत्री जी ने भी अपील की है। और ये घरेलू उपाय से बढ़ाएं इम्यूनिटी, ये क्या खबर है ये मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ क्योंकि आपके ये काम आने वाली चीज़ है। कोरोना संकट के बीच आयुष मंत्रालय मंगलवार को सेहत की सेहत सही रखने को लेकर कुछ दिशा निर्देश जारी किए हैं। मंत्रालय ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन के इलाज की अब तक कोई दवा नहीं बनी है, ऐसे में इम्यूनिटी को मजबूत करने वाले कदम उठाने चाहिए। आप जानते हैं दोस्तों, अगर इम्यूनिटी आपकी अच्छी होगी, बुज़ुर्ग लोगों की इटली में सिर्फ इसलिए मौत हो गई क्योंकि उनकी इम्यून, उनका जो इम्यून पावर है वो थोड़ा कमज़ोर हो चुका है उम्र की वजह से। ज़्यादातर बच्चे और जो मिड एज के लोग हैं वो इस बीमारी से लड़ने में कामयाब रहे हैं, मौत लेकिन प्रतिशत बहुत कम है, रिकवरी रेट ज़्यादा है। तो इसका मतलब है कि इम्यून सिस्टम आपका मजबूत रहता है तो आप लड़ पाएंगे। तो इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए क्या करें, यहाँ पे कुछ मोटे पॉइंट्स में दिया। च्यवनप्राश के सेवन और हल्दी वाला दूध पीने की सलाह दी है। नाक में तिल या नारियल का तेल या घी डालना लाभकारी होगा। खांसी में भाप लेने और लौंग पाउडर के सेवन का सुझाव किया गया है। काढ़ा भी फ़ायदेमंद है। मंत्रालय ने अपने काढ़ा पीने का सुझाव भी दिया है। मंत्रालय कहना है कि दिन में एक या दो बार तुलसी, दालचीनी, काली मिर्च, सूखी अदरक और मुनक्का का काढ़ा पीना सेहत के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। स्वाद के लिए इसमें गुड़ या नींबू भी मिला सकते हैं। भारतीय परिवारों में खांसी, जुकाम और सेहत से जुड़ी कई छोटी-मोटी परेशानियों के लिए लोग काढ़ा पीते हैं। आमतौर पर काढ़ा बनाते समय उपरोक्त चीज़ों को पानी में उबालते हुए मात्रा को करीब आधा कर दिया जाता है। तो ये खबर हमने आपको बता दी है दैनिक जागरण की। अब हम रुख करते हैं जनसत्ता की तरफ।
जनसत्ता अखबार, वही खबर, तीन मई तक बढ़ी घरबंदी की मियाद। अमित शाह जी ने कहा है कि ज़रूरी चीज़ों का पर्याप्त भंडार है, चिंता की कोई बात नहीं है। केंद्रीय मंत्री, गृह मंत्री गृह मंत्री अमित शाह ने मंगलवार को देशवासियों का आश्वासन दिया कि देश में अन्न, दवाओं और अन्य आवश्यक वस्तुओं का पर्याप्त भंडार है और पूर्ण बंदी की अवधि बढ़ने को लेकर किसी को भी चिंता नहीं करनी चाहिए। रेल व उड़ान सेवाएँ तीन मई तक बंद, ये खबरें आप पहले भी देख चुके हैं। और वही मजदूर वाली तस्वीर, प्रवासी मजदूर जो स्टेशन पर जम गए उसे हटा, हालांकि हटा लिया गया है। पुलिस ने उन लोगों को भीड़ जुटाने के बाद वापस घर भेजा है। तो ये खबर इस अखबार में भी है। एक है कोरोना की बॉटम खबर है, जानिए कोरोना की जांच के दो तरीकों में क्या फ़र्क है। ये आप जो है फ़र्क तो आप देख सकते हैं। अमेरिका में फंसे एच वन बी वीज़ा धारकों को राहत मिला है। क्या राहत है? अमेरिका की सरकार ने अस्थायी कार्य वीज़ा पर यहाँ पहुँचे हज़ारों की संख्या में उन भारतीयों को बड़ी राहत दी है जो कोरोना वायरस के कारण यहाँ अटके हुए हैं। अमेरिका प्रशासन ने एच वन बी वीज़ा की अवधि बढ़ाने और देश में कुछ अधिक समय तक बने रहने रहने के आप जो है मेरे ख्याल से वो स्वीकार करने शुरू कर दिए होंगे और उसके बाद शायद भी मिल जाए। तो ये खबर आगे उसमें होगी। तो कुल मिलाकर ये खबर मैंने आपको दिखा दी। अब हम रुख करते हैं अंग्रेज़ी अखबारों की तरफ। अंग्रेज़ी अखबार हिंदुस्तान टाइम्स ने lockdown till May third, industry bodies call on government for stimulus of up to 16 lakh crore. ये एक बड़ी खबर जो हिंदी के अखबारों में नहीं दिखी थी, ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ और पढ़ा पढ़ के सुना दे रहा हूँ। Industry bodies redoubled calls for a financial package of 14 lakh crore to 16 lakh crore. 14 lakh से 16 लाख करोड़ के पैकेज की मांग की है ताकि इकोनॉमी को रिवाइव कर सके। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से इसकी अपील की है। Federation of Indian Chambers of Commerce Industry FICCI on Tuesday estimated the magnitude of daily losses arising from the national slowdown at 40,000 crore. हर दिन का नुकसान जो ये Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry FICCI का अनुमान है कि हर रोज़ चालीस हज़ार करोड़ का नुकसान हो रहा है। It is also expected that close to 40 million jobs are at risk due to the during the period April September 2020। मतलब आप समझ लीजिए 40 मिलियंस यानी 4 करोड़ लोगों की नौकरी ख़तरे में है। 4 करोड़ 40 मिलियन यानी करोड़ लोगों की नौकरी ख़तरे में पड़ गई है पिछले दो महीने में, अप्रैल और सितंबर महीने में मिलाकर। तो प्रधानमंत्री जी ने हालांकि show empathy to people working in your business, उन्होंने उद्योगपतियों से अपील की है कि भाई आप उनका ध्यान रखें।
का कहना है कि उनका जो है घाटा बढ़ रहा है तो 16 लाख करोड़ का उनको सपोर्ट चाहिए। Eight to conduct twenty thousand test in five days. आठ नए रेड जोन का आ, पता चला है उसमें क्या है? To put the number in perspective और total sixteen thousand test have to be done. ये दिल्ली की खबर है। दिल्ली में आठ नए रेड जोन्स जो है वो आ, जो घोषित किए गए हैं वहाँ इन्फेक्शंस मिले होंगे तो ये जो है बढ़ाया गया है। फिर वही माइग्रेंट वर्कर्स वाली खबर, Covid cases rising exponentially, critical to ramp facilitating imports, the best signal for ties India to China, facilitating imports, the ties. Bharat ने चीन से क्या कहा है? With the delays in supplies of COVID nineteen testing kits, New Delhi has asked Beijing to speed up the export with Indian envoy uh, Vikram Misri saying that facilitating India's imports of such critical products is a best signal bilateral ties. तो आप देख सकते हैं हम चीन पर कितने निर्भर हैं। इनफैक्ट जो टेस्टिंग किट्स है कोविड नाइन्टीन के, उसके इंपोर्ट के हम चीन से मंगाना चाहते हैं और वहाँ के जो हमारे एनवॉय हैं, भारतीय एनवॉय हैं, उन्होंने कहा है कि चीन से आग्रह किया है कि जल्द से जल्द मेडिकल किट्स की आपूर्ति भारत को करें, सप्लाई करें। ये दोनों देशों के अच्छे संबंध के लिए ज़रूरी है। CBSE waits for government direction on board exams. Board के एग्ज़ाम कब होंगे? सीबीएसई को गवर्नमेंट के आदेश का इंतज़ार है। CBSE is hoping guidelines that centre will release on Wednesday will provide it with some clarity on conducting the remaining class 12 board examinations, on evaluating class 12 and class 10th papers, even as it is it prepares for the worst case scenario of not being able to hold the exams at all. Drug once aimed at Ebola holds promise for COVID-19 cure. एक नई खबर ये है कि एक स्टडी से सामने पहले इबोला के इलाज के लिए जो दवा इस्तेमाल की गई थी वो सार्स कोव टू यानी कोविड नाइन्टीन के इलाज में काम आ सकती है। ये एक स्टडी है, अभी बहुत बहुत तरह की स्टडीज़ जो है सामने आ रही है, लेकिन अभी तक शर्तियाँ तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता है। आपको पता है हाइड्रोक्लोरोक्वीन, हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन जो कि मलेरिया की दवा है, उसकी दुनिया भर में मांग काफ़ी बढ़ गई है क्योंकि कुछ मामलों में ऐसा देखा गया कि उससे मरीजों को राहत मिली है। तो इस तरह की बहुत सारी खबरें अभी चल रही है, लेकिन जब तक वैक्सीन बनकर नहीं आता तब तक मेरे ख्याल से मुश्किलें रहेगी दुनिया भर में और ये बहुत जल्द छुटकारा मिलने की उम्मीद नहीं है जो कोविड का दुनिया भर में आतंक है, कोविड का कहर है। अब हम बढ़ते हैं टाइम्स ऑफ इंडिया के अखबार के पन्ने की तरफ। इन्होंने पहले पन्ने पर वही लॉकडाउन वाली खबर है, गया है चालीस दिन का हो गया है।
Private sector roped in but government hospitals leading corona fight. जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं वो कोरोना की फाइट में सक्रिय भूमिका निभा रहे हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल्स को भी रोप इन किया गया है, जैसा आपको प्रधानमंत्री जी ने खुद जानकारी दी थी, आपने सुना भी था कि बहुत सारे बेड्स बनाए गए हैं, हज़ार से ज़्यादा बेड्स देश में अवेलेबल हैं, प्रधानमंत्री जी ने अपने भाषण में कहा था। Air ambulance brings Surat surrogate baby to Bengaluru parents. Amid all the doom and gloom across the globe owing to the pandemic, hope shines through. Sonpari, a miracle baby born via IVF. Surat में आईवीएफ के ज़रिए एक सरोगेट बेबी का जन्म हुआ, उसे एयर एम्बुलेंस के ज़रिए सूरत पहुंचाया गया उनके माता-पिता के पास। तो ये बहुत दिलचस्प खबर है। Caretaker dead, pet sent to isolation centre. अब ये देखिए, ये दिलचस्प खबर है। मुंबई में ऐसा लगता है कि कोरोना की वजह से इस बेजुबान के जो रखवाले हैं उसकी मौत हो गई और इस वजह से ये बेचारा इसको आइसोलेशन, जो जानवरों का आइसोलेशन सेंटर है वहाँ पे इसको रखा गया है। खबर क्या है? Dog was placed in an isolation for 15 days after it its caretaker died of COVID nineteen. तो ये मुंबई की खबर है, ये दिलचस्प खबर इस बॉटम में खबर छपी है। तो अब मैं अब अगले अखबार की ओर रुख करता हूँ, आपको ले दिखाता हूँ इंडियन एक्सप्रेस ने क्या खबर छपी है। Next milestone May three, fourteen thousand new cases in twenty four hours, दस हज़ार के पार जा चुका है पूरा मामला। अब अमरिंदर सिंह, पंजाब के मुख्यमंत्री, इन्होंने क्या कहा है, कैप्टन अमरिंदर सिंह ने क्या कहा है? Punjab chief minister captain Amarinder Singh, Prime Minister Narendra Modi to reconsider directives to industry and commercial establishments to pay full wages to their workers during the lockdown period, saying it may push them into bankruptcy. प्रधानमंत्री अपील कर रहे हैं कि भाई पूरा पैसा दो, लेकिन कैप्टन अमरिंदर सिंह का कहना है कि इससे इंडस्ट्री जो तरह बढ़ जाएगी अगर उन्हें वर्कर्स को पूरा पैसा देना पड़ेगा। कुल मिलाकर मुझे बहुत हैरान करती है इस तरह की खबरें। जब आप अच्छे दिनों में आप पैसा बचाते हैं तो फिर वो एक दो महीने तीन महीने का खर्च क्यों नहीं आप उठा सकते हैं। ये इंडस्ट्री दिन दिन दुनी रात चौगुनी बढ़ रही है, एक फैक्ट्री से दूसरी फैक्ट्री, दूसरी फैक्ट्री से तीसरी फैक्ट्री, आप देखिए ये ये अनवरत कहानी चलती रहती है ग्रोथ की। लेकिन जब सैलरीज देने की बात आती है तो इंडस्ट्रीज़ को सांप सूंघ जाता है। दो तीन महीने की सैलरी मुझे लगता नहीं है कि कितना कंपोनेंट होता होगा ओवरऑल एक्सपेंडिचर में कंपनी के। एग्जैक्टली तो मैं अभी नहीं फिगर आउट कर सकता हूँ, हर कंपनी का अलग अलग हो सकता है, छोटे है, लेकिन दो तीन महीने की सैलरी देने में कोई हर्ज भी नहीं है। अभी एक महीना भी ठीक से पूरा नहीं हुआ, फोर्टी डेज़ मतलब आप समझ लिए एक महीना दस दिन का पूरा मामला है। तो एक दो महीने अगर तीन महीने नहीं संभाल सकती हैं तो फिर ये जिम्मेदारी से हटने वाली बात होगी। Ahmedabad splits Covid ward on faith says government decision, ये खबर। हाँ, अब ये खबर जो है कोटा से है। देश देश के अलग अलग हिस्सों से लोग कोटा पढ़ने जाते हैं, वहाँ पे क्या स्थिति है। Passes out of Kota students want to go home. मुझे लगता है जो बच्चे वहाँ रह रहे थे उनको पासेस दिए गए थे, लेकिन अब वो लगता है कि until Monday Kota the is the nation's tutorial centre for entrance examinations was issuing special passes for the safe passage home of its outstation students, many of them from Bihar and Uttar Pradesh, but with the 21-day lockdown extended on Tuesday and to take any more students, the district administration has stopped issuing passes. खबर ये है कि बिहार में ही अब बाहर से लोगों को आने सख्ती बरती जा रही है, उन्हें आने से मना किया जा रहा है, जहां है वहीं रहें। तो इसलिए ये खबर है कि कोटा के जो स्टूडेंट्स हैं उसको डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने पासेस देना बंद कर दिया है कि आप अपने घर यूपी बिहार जा सकते हैं। ये एक खबर है। अब बिजनेस की अखबार लाइव मिंट के तरफ एक खबर देख लेते हैं। तो उसके पहले पन्ने पर क्या है, all eyes on economic package. जैसा कि पिछले अखबार में भी आपने देखा कि इंडस्ट्रीज़ को 16 लाख करोड़ के पैकेज की ज़रूरत है। कुल मिलाकर इंडस्ट्री का को इसी इसी का इंतज़ार है। इसमें क्या लिखा है, all eyes on economic package with forecasters slashing India's financial year 21 growth estimates, soaring joblessness, a calibrated exit from lockdown and fiscal stimulus is the only hope. मतलब तमाम परिस्थितियों से निकलने के लिए स्टिमुलस चाहिए इंडस्ट्री को, तभी जो है जो है देश के हालात ठीक हो पाएंगे या इंडस्ट्री के हालात ठीक हो पाएंगे। इंडस्ट्री हमेशा जॉब जॉब्स को लेकर सरकार के साथ सरकार को ब्लैकमेल करती रही है। हालांकि जॉब्स भारी संख्या में जाएंगी, लेकिन अब इसी के बहाने से सरकार पे दबाव बनाने की कोशिश होगी इंडस्ट्री की कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टिमुलस पैकेज जो है वो इंडस्ट्री को मिले। ये आउटलुक फॉर इंडिया ब्लीक या आईएमएफ के हवाले से जो है बार्कलेज ने ये खबर दी है। क्या है, India International Fund on Tuesday slashed its FY twenty one growth projection for India to one point nine. ये खबर था कि ग्रोथ प्रोजेक्शन जो है 1.9% रहने वाला है और जो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद का सबसे न्यूनतम स्तर होगा ये। तो इंडस्ट्री के लिए बहुत ही ब्लीक सिचुएशन है। Liquidity will be, HDFC के चेयरमैन दीपक पारिख ने कहा है कि liquidity will be key to growth. Liquidity will be key for companies to survive in the post-COVID-19 world where valuation models will undergo drastic changes, Deepak Parekh, chairman of the Housing Development Finance Corporation HDFC, said on Tuesday.
Small firm wants loans, banks government guarantee. छोटे फर्म को गवर्नमेंट की तरफ से मदद की ज़रूरत है, लोन्स चाहिए। तो हमने आपको अभी तक हिंदी अखबारों की सुर्खियाँ, अंग्रेज़ी अखबारों की सुर्खियाँ, देश के तमाम बड़े अखबारों की सुर्खियाँ, कुछ अखबारें रह गई हैं, आज चूँकि पहला दिन है तो मैं ज़्यादा अखबार नहीं ले पाया है ले पाया हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि धीरे धीरे और भी अखबारों को इसमें समेटूँ ताकि आपको ज़्यादा खबरें मिल सके। मैं रीजनल अखबारों को भी समेटने की कोशिश करूँगा। अब मैं इंटरनेशनल अखबार, अमेरिका की हालत सबसे दयनीय है, तो मैंने सोचा कि वहाँ वॉशिंगटन पोस्ट, मैंने और भी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स को भी लेने की कोशिश की थी, लेकिन आ, वो पेज ठीक से खुला नहीं, तो मैंने वॉशिंगटन पोस्ट लिया है। इसमें क्या ख़बर है वो मैं आपको बता देता हूँ। Canada's cross border nurses asked to choose a new hotspot but wide stay home call. Yes, अभी भी वहाँ पर अमेरिका में जो है stay home call state wide नहीं हुआ, मतलब सभी अमेरिका के सभी राज्यों में स्टेट वाइड स्टे होम का कॉल नहीं लिया गया है। अमेरिका में बहुत इकनॉमी को प्राथमिकता दी, दी जा रही है और पहले से एविटेबल है। वहाँ पे दुनिया भर में मौत का आंकड़ा किसी ने खुलकर नहीं बताया कि दो ढाई लाख मौत हो सकती है। अमेरिका ने पहली बार खुलकर बताया कि हमारे यहाँ मौत की तादाद बढ़ सकती है, लाखों में जा सकती है और पच्चीस हज़ार का आंकड़ा हो भी गया है अमेरिका में मौत का। उसके बावजूद मैं देख रहा हूँ कि अमेरिका इसके लिए बिल्कुल तैयार कि वहाँ इकनॉमी को रिस्क तो है, मंदी है पूरी दुनिया में, काम ठीक से नहीं हो पा रहे हैं तो इकोनॉमी के लिए रिस्क तो बढ़ ही गया है, लेकिन ट्रंप सरकार जो है बहुत ज़्यादा आगे और रिस्क लेने को तैयार नहीं है, इंडस्ट्री को किसी तरह बचाना चाहती है। इसलिए जो है कहीं कहीं पार्शियल लॉकडाउन है, कहीं कहीं सेल्फ मोटिवेटेड सेल्फ कन्फाइनमेंट में आपको स्टे होम का आदेश दिया गया, आप रहें, वर्क फ्रॉम होम करें, लेकिन सभी राज्यों में ये आदेश अभी तक लागू नहीं किया गया है स्टे होम का। नेशन वाइड जो है वो आदेश नहीं जारी किया गया है लॉकडाउन। तो कुल मिलाकर ये दुनिया भर की खबरें हमने आपको बताई। वापस लौटते हैं अब, आप स्क्रीन पर शायद मुझे देख रहे होंगे। दोस्तों, आज ये मेरा पहला दिन था और मैं कोशिश करूँगा कि हर रोज़ सुबह सात बजे आपके लिए अखबार की सुर्खियाँ लेकर आऊँ, क्योंकि आप सुबह जब उठने की इच्छा रखेंगे तो अखबार की सुर्खियाँ आपको मिलेगी, तो शायद बिना मेहनत के आप तमाम दुनिया भर के अखबारों की सुर्खियाँ जान पाएंगे। और मेरे लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि मैं रोज़ पत्रकार हूँ, मैं अखबार पढ़ता हूँ और मेरे लिए रोज़ का काम है अखबार पढ़ना, तो मेरे लिए भी बहुत अच्छा है। मुझे बड़ा अच्छा लगेगा कि आप हमारे साथ जुड़ेंगे और ये जो है हम आपको हर रोज़ अखबारों की सुर्खियां बताएंगे। दोस्तों, मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरी कोशिश खासकर स्टूडेंट्स हैं, जो एग्ज़ाम देने वाले परीक्षार्थी हैं, उनको न्यूज़ और करंट अफेयर्स की ज़रूरत होती है। बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं जो आजकल पूछे जा रहे हैं और आपको ऐसे भी देश दुनिया का हाल पता होना चाहिए, चाहे आप जॉब में हैं, सरकारी जॉब में हैं, प्राइवेट।